हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता की। कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, आपकी pregnancy भी एकदम हेल्दी चल रही होगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप नींद से कैसे आप पता लगा सकते हैं कि आपको लड़का होगा या लड़की होगी। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे, काफ़ी महिलाओं के काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न रह रहे हैं इस चीज़ को लेके, तो आपके जितने भी डाउट हैं, जितने भी कंफ्यूजन है, उसको क्लियर करने वाली हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, बिल्कुल अंत तक देखिएगा। और वीडियो पे पहली बार आएँ तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास में जो घंटी है उसको दबाकर ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको टाइम टू टाइम मिल सके। देखिए, आपने काफ़ी वीडियो में, आर्टिकल में सुना होगा कि कहा जाता है कि अगर बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, आलस आ रहा है गर्भवती को, तो ये लड़की होने का सिम्टम्स होता है। और ये भी सुना होगा आपने कि अगर आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं, आपको बिल्कुल भी नींद नहीं आ रही है, तो ये लड़का होने का सिम्टम्स होता है। तो आपको मैं यहाँ पे कुछ रीज़न भी बताने वाली हूँ जिससे कि आपके जो डाउट हैं वो क्लियर हो सकें, ठीक है। क्योंकि क्या होता है कि जब भी गर्भावस्था हमारी आगे आगे बढ़ती है, वैसे वैसे हमारी बॉडी में हार्मोन्स परिवर्तन होने लगते हैं, जिनकी वजह से कुछ बदलाव भी देखने को मिलते हैं। उन्हीं में से कुछ ये भी बदलाव होता है, नींद आने ना आना या फिर बहुत आना, ठीक है। लेकिन अभी मैं यहाँ पे आपको एक रीज़न कुछ बता देती हूँ जिससे कि आपके डाउट क्लियर हो जाएं, ठीक है। देखिए, नींद ना आना, इसका रीज़न ये भी हो सकता है कि अगर आपकी जब आप बहुत ज़्यादा देर तक जगती रहती हैं, यानी कि बहुत देर देर रात तक टीवी, फ़ोन का यूज़ करती हैं, ठीक है, तो इस कारण आपको क्या है, नींद कम आएगी, ठीक है। क्योंकि आपके हाथ में फ़ोन होगा, आप फ़ोन चलाती रहेंगी या फिर टीवी देखती रहेंगी, तो उस वक्त अगर नींद आने को भी होगी ना तो भी नहीं आएगी। तो आपको क्या करना है सबसे पहले कि रात को टाइम टू टाइम आपको सोना है, ठीक है। आपको रात को सोने, जब आप सोने जाती हैं तो आपको टीवी, फ़ोन का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है, साइड में रख देना है, बस आपको सोने की कोशिश करना है। और अगर आपको तब भी नींद नहीं आती है तो आपको क्या करना है कि आपको रात को सोने से पहले एक ग्लास दूध पी लेना है, ठीक है। दूध पीने से क्या होता है, बहुत अच्छी नींद आती है। और अगर आप दूध भी पी सकते हैं, इसके अलावा पता है आप सोने जब जाते हैं तो चाहे तो आप हल्के म्यूज़िक सुन सकते हैं, हल्की आवाज़ में, बिल्कुल धीमी आवाज़ में म्यूज़िक सुन सकते हैं। उसकी जो धुन होती है उसको सुनने से ना बहुत अच्छा फील होता है और नींद भी बहुत जल्दी आ जाती है, ठीक है। तो आप ये भी अपना सकते हैं। अब देखिए, नींद अगर फिर भी आपको नहीं आती है, ठीक है, तो आपको उस समय डॉक्टर को दिखाने की ज़रूरत है कि आपको नींद क्यों नहीं आ रही है, आपको क्या रीज़न हो सकता है, ठीक है। तो ये रीज़न हो सकते हैं। अगर ये रीज़न मतलब आप ऐसा कर रहे हैं उसके बाद भी सब कुछ नॉर्मल नहीं हो रहा है, नींद आपको फिर भी नहीं आ रही, तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा कि आखिर नींद क्यों नहीं आ रही, ठीक है। अब बात करते हैं कि काफ़ी महिलाओं को नींद आती है, ठीक है, बहुत दिन भर सोती रहती हैं, आलस सा आता है उनको। तो देखिए ऐसा नहीं है कि अगर आप नींद आ रही है, सोती रहती है तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात है। अगर आपको नींद आ रही तो आप आराम से सोइए, ठीक है। दिन भर में आठ घंटे की, देखो रात को जो है आठ घंटे की नींद लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर दिन में भी आपको एक से दो घंटे आप रेस्ट कर रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, आप सो सो जाइए। लेकिन ऐसा भी नहीं करना आपको कि अगर आप खाना पीना खा रहे हैं तुरंत लेट गए, ठीक है, कुछ भी आप बिल्कुल थोड़ा बहुत टहल भी नहीं रहे हैं, दिन भर लेटे पड़े, बहुत ज़्यादा आलस भी अच्छा नहीं होता है बॉडी के लिए, क्योंकि थोड़ा बहुत बॉडी को एक्टिव रखना भी ज़रूरी होता है, ठीक है। तो आप इन बातों का ख़ास ख्याल रखिए। अब बात करते हैं कि ये सच में लड़का होने का सिम्टम्स होता है या लड़की होने का। तो देखिए दोस्तों, मैंने आपको रीज़न बता दिया कि ये रीज़न होते हैं, ठीक है। ये लड़का या लड़की होने का कोई भी सिम्टम्स नहीं होता है, ठीक है। इनका कोई भी साइंटिफिक प्रूफ नहीं है। यहाँ पे मैंने आपको इसलिए सबसे पहले रीज़न बताएं ताकि आपके जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाए। ये हार्मोन्स परिवर्तन की वजह से भी होता है, ठीक है। तो आप लड़का या लड़की के चक्कर में ना पड़ के अपनी pregnancy को अच्छे से एंजॉय करिए, टेंशन फ्री रहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है इंसान को टेंशन बहुत ज़्यादा हो जाती है जिसकी वजह से नींद नहीं आती है। तो टेंशन की वजह से भी नींद नहीं आती है, ठीक है। नींद ज़्यादा आना या कम आना लड़का या लड़की का इससे कोई भी लेना देना नहीं है, ठीक है। इतनी बात आप समझ गए होंगे। I hope कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। थोड़ी सी भी अगर हेल्पफुल लगी है, आपके डाउट क्लियर हो गए हैं तो वीडियो को आगे शेयर ज़रूर करें और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Bye bye and take care. कोई भी अगर डाउट रह गया तो आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं।